Welcome to my channel Advocate Club. So आज हम स्टार्ट करने वाले फ्रेंड्स हमारा the Maharashtra Rent Control Act 1999। ये मैंने पहले भी अपलोड कर रखा था मेरे चैनल पे शॉर्ट नोट्स की तरह, बट वो मैंने बाद में देखा उस पर कि उस पर वॉइस क्लियरिटी नहीं है, सो वो डिलीट करके मैं उसका भी रिवर्जन ले आऊँगी। एंड ये बेयर एक्ट रीडिंग के थ्रू पूरा डीप में हम ये भी देखने वाले हैं आज। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के लिए। तो ये है हमारा नॉन एग्जॉस्टिव लॉ, ये आता है फ्रेंड्स किस तरह का है कायदा, एग्जॉस्टिव है या नॉन एग्जॉस्टिव है, एग्जाम में प्री के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये है फ्रेंड नॉन एग्जॉस्टिव, इसमें टोटल 60 सेक्शन है फ्रेंड, टोटल सेक्शन इसमें 60 है ओनली। एंड ये स्टेट लिस्ट में आता है, ऑब्वियसली महाराष्ट्र हमको वहीं पर दिखाई देता है कि Maharashtra Rent Control Act में ये स्टेट का कायदा है, तो ये स्टेट लिस्ट में आएगा। लिस्ट जो होती है हमारे शेड्यूल 7 में दी हुई है आर्ट, जो कि हमारे कॉन्स्टी में है, उसमें 3 लिस्ट होती है friend, union list, state list and concurrent list. तो उसमें से स्टेट लिस्ट में जो है हमारा ये कायदा मेंशन है, बाकी हमारे सो सेंट्रल के जो कायदे होते हैं वो यूनियन लिस्ट में मेंशन होते हैं फ्रेंड इन जनरल। एंड इसका इनेक्टमेंट जो है फ्रेंड ये ऑफिशियल गैजेट है उसमें दिखाया गया था, बट ऑफिशियल गैजेट में दो जो डेट दे रखी है वो दे रखी है thirty first March of two thousand. तो ये इसका इनेक्टमेंट डेट होगा फॉर द महाराष्ट्र जुडिशरी। ये एक्ट Maharashtra Rent Control है तो महाराष्ट्र के जुडिशरी में ये अप्लाई होता है या उनके क्वेश्चन पेपर में ये पूछा जाता है। सो फर्स्टली जैसे हम देखते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है प्रियम्बल, हर एक्ट में छोटा बड़ा क्यों होना एक प्रियम्बल दिया हुआ होता है फ्रेंड। तो इसका जो उसी प्रियम्बल में पता चलता है हमको कि कायदे में क्या है। तो इसके जो प्रियम्बल है फ्रेंड इसमें बताता है कि ये क्या कहते हैं, an act to unity consolidate and just a minute, इस पेन का कलर चेंज करते हैं फ्रेंड्स हम, उसमें दिखाई नहीं देगा। ओके, then है ये कंसोलिडेट करने के लिए है, अमेंड करने के लिए है, related to control of rent, इसमें जो रेंट है और जो रिपेयर्स है और सर्टन प्रीमाइसेस एंड इविक्शन निकालना, किराएदार को खाली करना, इंक्रोचिंग कोई करता है तो उसका कंस्ट्रक्शन करना हो, न्यू हाउस बनाना हो, कंस्ट्रक्ट करना हो कोई नई बिल्डिंग, उसके लिए होगा। बाय अश्योरिंग फेयर रिटर्न, क्या, क्या अश्योर करेगा ये एक्ट कि वो टेनेंट को या फिर लैंडलॉर्ड को क्या हो, फेयर रिटर्न मिले, investment by landlord and to provide for the matter connected with the purpose aforesaid. Landlord और टेनेंट से डील करता है ये कायदा, लैंड रेवेन्यू है उस पर हमको समझ में आता है फ्रेंड। तो ये सब इसके जो पर्पज़ है ये दे रखे हैं हमारे प्रियम्बल में। Then आता है whereas it is expedient to unity consolidate and amend the law prevailing in the different part of the state relating to control of rent and repair certain premises and of eviction and for encouraging the construction of new houses by assuring a fair return and to provide for the matter connected with the purpose aforesaid. It is hereby enacted in the Fifth year of Republic of India as follows. तो इस तरह से ये कायदा फिफ्टींथ ईयर में, फिफ्टी ईयर में रिपब्लिक ऑफ इंडिया के बनाया गया है, जो का, जिसका पहला चैप्टर है। हम स्टार्ट करते हैं। जनरली हम लोग प्रियम्बल पढ़ते नहीं हैं फ्रेंड्स, लेकिन हमको पढ़ना चाहिए। प्रियम्बल में क्या होता है, पूरा के पूरा क्रक्स बताया होता है कि एक्ट में एक्ट किसके लिए बनाया, क्या इसका मकसद क्या है। तो चलिए फ्रेंड, हम हमारे फर्स्ट चैप्टर जो है स्टार्ट करते हैं, जो है प्रिलिमिनरी, जो हर जनरली हर किसी एक्ट का होता है फर्स्ट चैप्टर, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का फर्स्ट चैप्टर जो है वो प्रिलिमिनरी नहीं है, वो बाद में दे रखा है। और वो कहाँ दे रखे हैं, कहाँ है, वो आप लोग मुझे बताइए फ्रेंड्स, या फिर मैं आपको रिप्लाई दूँगी अगर आपको नहीं मिलता है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो सेक्शन है हमारा, सेक्शन है short title, extent and commencement. तो this act में भी call Maharashtra Rent Control Act. इस एक्ट को क्या कहा जाता है, Maharashtra Rent Control Act कहा जाता है। It shall be extend to whole of state, basically states पे डील करता है महाराष्ट्र के, तो महाराष्ट्र के पूरे स्टेट पे ये क्या होगा, एप्लीकेबल होगा। It shall came into force on the date as the state government by notification in official gazette appoint. जो ऑफिशियल गैजेट में था, मैंने ऊपर डेट बताया है, वो डेट को ऑफिशियल गैजेट में बता रखा है कि ये अब नोटिफाई करके इन्फोर्स में लाया गया था। हमारा जो सेक्शन सेक्शन है वो है एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन बताता है किस किस जगह पे ये एप्लीकेबल होता है। This act shall in first instant apply to, कहाँ अप्लाई होता है, premises let for purpose of residence, education, business, trade, storage in the area specified in schedule first और शेड्यूल सेकंड 11। तो इसमें जो दो शेड्यूल दे रखे हैं फ्रेंड्स, पीछे लास्ट में इसमें शेड्यूल्स भी मेंशन कर रखे हैं, और जो शेड्यूल है तीन शेड्यूल है इसमें सिक्सटी सेक्शन के बाद, तो उसके जो दो शेड्यूल सही है, इलेवन नहीं फ्रेंड, यहाँ पे टू आना चाहिए था, टाइपिंग मिस्टेक है। तो यहाँ पे first schedule and second schedule में क्या है फ्रेंड, जो दे रखा है स्पेसिफाइड एरिया, उस एरिया से डील करता है क्या के लिए, तो ये, ये कामों के लिए यहाँ यहाँ एप्लीकेबल करता है। रेसिडेंशियल प्रीमाइसेस होगा, एजुकेशनल प्रीमाइसेस होगा, बिजनेस प्रीमाइसेस होगा, तो ये जगह पे क्या है, ये एक्ट एप्लीकेबल होता है। नेक्स्ट सब क्लॉज है हमारा not notwithstanding anything contained in subsection 1, it shall also apply to premises or as the case may be houses let out in the area which the Bombay Rent Control Act or and Lodging House Rent Control Act, पहले बॉम्बे Rent Control Act था, बाद में इसको मुंबई हो गया है फ्रेंड, तो उसके बाद से अब वही चलता है। और जो ऊपर बता रखा है हमने देखा है, इन सब जगह के अलावा भी कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल होता है, तो यहाँ पर it shall also apply कहाँ होगा, तो ये जो कायदे बता रखे हैं फ्रेंड्स, इसके अंदर भी क्या होगा, वो एप्लीकेबल होगा। Let bearer letting house accommodation, बस इतना ही बताता है फ्रेंड ये है कि ये ये जगह पे भी ये एप्लीकेबल होगा। Where extended and applied before the date of commencement of this act and such premises or houses continue to be so let on that date in such area which area specified in schedule first, जो एरिया शेड्यूल फर्स्ट में दे रखा है, and notwithstanding anything that the area ceases to be of the description therein specified. कोई एरिया अगर इसमें से सीज हो जाता है या वो एरिया जो हमने देखा था हमारे आर्टिकल टू और थ्री में कि किस तरह से हम किसी एरिया को एडमिट कर सकते हैं या डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो उसमें से कोई एरिया जैसा सीज होता है, कोई पार्ट इसमें से कम ज़्यादा होता है, तो जो हमारे पास पार्ट रहता है उसी को अप्लीकेबल होगा, जो पार्ट अदर स्टेट में चले जाएगा तो वो वहाँ पर अप्लीकेबल नहीं होगा हमको ये act. It shall also apply to the premises let for the purpose of specified in subsection 1 in such of the cities or town जो सिटी और टाउन जो लास्ट शेड्यूल में शेड्यूल सेकंड में बता रखे हैं वहाँ पर भी ये अप्लाई होगा, ये बताता है। Notwithstanding anything contain herein above the state government may by notification in official gazette direct that. No, कभी भी इसमें कोई भी चेंज करना हो इन शॉर्ट फ्रेंड्स, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, स्टेट गवर्नमेंट का जो पावर है कि वो नोटिफाई कर सकती है ऑफिशियल गैजेट में, और कुछ भी इसमें चेंजेस करना हो, कोई भी अल्ट्रेशन हो या जो भी करना हो तो वो उसमें नोटिफिकेशन गैजेट में बता के करा सकती है। और इसमें क्या बोला है, नथिंग, जो भी ऊपर दे रखा है उसके अलावा भी स्टेट गवर्नमेंट क्या कर सकती है, अमेंड कर सकती है इसको। This act shall not apply, और ये एक्ट कहाँ पर अप्लाई नहीं होगा ये बता रखा है फ्रेंड। तो ये बताता है कि to any of the area specified in schedule one and schedule two, schedule जो हमारा फर्स्ट है एंड शेड्यूल जो हमारा सेकंड है, और that it shall not apply to any one or all purpose specified in subsection one. उसमें जो एरिया नहीं बता रखा है वो नहीं होंगे, उसमें जो एरिया बता रखे हैं वो होंगे। This act shall apply to any premises let for any or all purposes specified in subsection 1 in the area other than those specified in schedule 1 and 2. ये शेड्यूल में से दे रखा है तो अदर देन इसके अलावा जो होंगे अप्लाई होंगे। एंड इसका जो एग्जाम्पशन है फ्रेंड वो कौन सा है, ये एप्लीकेबल कहाँ नहीं होते, एग्रीकल्चर पे, ओपन प्लॉट पे, बैंक एंड गवर्नमेंट की जो जगह होती है फ्रेंड वहाँ पर जो है ये एप्लीकेबल नहीं होते, not applicable to अगर ये शेड्यूल में दे रखा है friend, agriculture, open plot, government and bank की जो होती है जगह वहाँ पर ये एप्लीकेबल नहीं होता है फ्रेंड्स। चलिए इसका एग्जाम्पशन दे रखा है। एग्जाम्पशन क्या है फ्रेंड्स, कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल होगा पहले वो आता है, then उसके बाद आता है कि कहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा। और सेक्शन थ्री में टोटल एग्जाम्पशन दे रखा है फ्रेंड। तो टोटल एग्जाम्पशन में क्या दे रखा है, गवर्नमेंट और इतना पूरा डीप में नहीं जाएँगे फ्रेंड हम, क्योंकि ये बहुत सेक्शन जो है बड़ा है, तो इसका जो क्रक्स है मैं आपको बता दूंगी और फिर बाद में हम आगे चलते हैं क्योंकि इसी में हमारा सारा टाइम चला जाएगा। Then इसमें क्या है, to any premises belonging to government और लोकल अथॉरिटी। देखिए not apply to government and local authority आएगा, टोटल एग्जाम्पशन है, इस पर नहीं होगा। ये हमने जो देखा ऊपर, जो सबलेट करेगा टू बैंक ये नहीं आएगा, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग और एनी कॉरपोरेट स्टैब्लिश होगा उस पर नहीं आएगा, अंडर एनी सेंट्रल और स्टेट एक्ट पे नहीं आएगा। ओके, और फॉरेन मिशंस पे नहीं आएगा, इंटरनेशनल एजेंसीज पे नहीं आएगा। बेसिकली स्टेट का आयदा इंटरनेशनल एजेंसीज पे आ भी नहीं सकता, मल्टीनेशनल कंपनी पे नहीं आएगा, एंड प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज जो है उसको भी अप्लीकेबल नहीं होगा, एंड पब्लिक लिमिटेड कंपनी पे भी नहीं होगा। Having paid up share capital more than rupees one crore से ज़्यादा जिसका कैपिटल शेयर होगा उस पर भी ये एप्लीकेबल नहीं होता है फ्रेंड। ये भी याद रखिए, क्वेश्चन बन सकता है, वन करोड़ से ज़्यादा की जो कंपनी होती है उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। एक्सप्लेनेशन दे रखा है इस सेक्शन में friend. For the purpose of this clause the expression bank में कौन से बैंक है, State Bank of India, constituted State Bank of India Act 1955 में जो था वो। सब्सिडरी बैंक जो होगा डिफाइन कर रखा है जो सब्सिडरी बैंक एक्ट में वो। Corresponding new bank constitute under section three of banking companies, तो उसमें भी क्या होगा फ्रेंड, ये लागू नहीं होगा। एनी अदर बैंक, कोई अदर बैंक होती है being schedule bank as define clause E of section two of Reserve Bank of India में जो दे रखे हैं शेड्यूल बैंक, उसको भी नहीं होगा। देन है सेकंड क्लॉज हमारा टू, इसमें बताता है कि the state government may direct that all or any of the provision of this act shall subject to such condition and term as it specified not apply to, कहाँ पर अप्लाई नहीं होंगे ये बताता है स्टेट गवर्नमेंट कुछ कंडीशन लगाते हुए साथ में उसको। ये पार्शियली एग्जम्पशन है फ्रेंड। वो, वो पहले जो हमने थ्री देखा, थ्री में जो फर्स्ट क्लॉज था उसमें थे पर टोटल एग्जम्पशन था कि वहाँ अप्लाई हो ही नहीं सकता, लेकिन अब हमने जो सब क्लॉज टू देख रहे हैं ये पार्शियल एग्जम्पशन है फ्रेंड। ये क्या है, पार्शियल एग्जम्पशन है, मतलब इस पर लागू भी किया जा सकता है पार्शियल एग्जम्पशन में। Premises use for public purpose और, uh, charitable nature और to any class of premises use for such purpose, इसमें क्या है, चैरिटेबल नेचर के जो होते हैं वो। दूसरा क्या है फिर ट्रस्ट फॉर रिलीजन और चैरिटेबल पर्पस, रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पस के हो गए तो पब्लिक ट्रस्ट हो गए वो, both are public trust. Let at nominal और जो नॉमिनल रेंट पे चल रहे होंगे, ऐसे कुछ चैरिटेबल ट्रस्ट हो गए वो, to premises held by public trust for religious and charitable purpose and administered by the local authority, कोई लोकल अथॉरिटी उसको डील कर रही होगी तो, to premises belonging to और vested in an university establish by any law for the time being in force, कोई यूनिवर्सिटी होगी उस पर नहीं होगा। Provided that before issuing any direction under this subsection the state government shall ensure that the tenancy right of the existing tenant are not adversely affected. पहले जो टेनेंट है उसका जो राइट है वो एग्जिस्टिंग टेनेंट का जो है इफेक्ट नहीं होना चाहिए, ये भी देखेगा स्टेट गवर्नमेंट, इंश्योर करेगा पहले उसके। The expression premises belonging to government and local authority, In subsection 1 shall notwithstanding anything contained in the said subsection or in any judgment, decree or order of the court not include, क्या इंक्लूड नहीं होगा, building erected on any land held by any person from the government or local authority under an agreement, lease, license or other grant, although having regard to the provisions of such agreement, lease, license or grant, the building so erected may belong or continue to belong to the government, the local authority as the case may be, and such person shall be entitled to create a tenancy in respect of such building or a part thereof. तो इसमें क्या बता रखा है फ्रेंड, बिलोंगिंग टू गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी बोले तो क्या बताया जाएगा कि जो भी कोर्ट में डिग्री और जो भी इसमें दे रखा है उसके अलावा सबसेक्शन में कि जो भी जजमेंट, डिग्री और ऑर्डर होगा कोर्ट का वो इंक्लूड नहीं होगा किसको, बिल्डिंग इरेक्ट कर रहे हैं उस टाइम पे गवर्नमेंट अथॉरिटी एग्रीमेंट जो करी जाती है कि लीज, लाइसेंस और अदर जो भी ग्रांट है तो वो उसको छोड़ के इरेक्ट बिलोंगिंग टू द या फिर कंटिन्यू जो बिलोंग हो रहा है उस पर आएगा फ्रेंड। ओके, और इसमें क्या है सेक्शन नेक्स्ट जो है हमारा ये है section 4, power of state government to issue order and respect of premises belonging to the local authority etcetera. इसमें क्या है, पावर तो सभी हमारा बेसिकली स्टेट लॉ है तो स्टेट का ही होगा, ये हमको पता रहना चाहिए फ्रेंड। तो पावर क्या है स्टेट गवर्नमेंट का, कोई भी इशू ऑर्डर कर सकता है, रिस्पेक्ट किस रिस्पेक्ट में, बिलोंगिंग टू लोकल जो अथॉरिटीज़ है इसके रिस्पेक्ट में वो ऑर्डर जो पास कर सकता है वो बताता है हमारा section 4। Notwithstanding anything, notwithstanding anything means friend कुछ भी बोल रखा होगा इसके पहले उसको नहीं कंसिडर किया जाएगा, इसमें जो बोला जाएगा इसको कंसिडर किया जाएगा। Then not with not withstanding anything contain in this section act, in this act the state, इस एक्ट में कुछ भी बोल के रखा होगा इसके अलावा भी द स्टेट गवर्नमेंट क्या कर सकती है from time to time by general और special order direct that exemption granted to local authority. जो एग्जम्पशन हमने ऊपर देखा है सेक्शन 3 में, तो वो एग्जम्पशन जो ग्रांट कर रखा है वो लोकल अथॉरिटी को under sub section 1 of section 3 में जो देखा था हमने, shall be subject to condition, कोई कंडीशन लगा सकता है state government and term as it may be specify इधर जनरली और स्पेशली इन पर्टिकुलर केसेस। तो उसका जो टाइम टर्म जो होता है, ड्यूरेशन जो होता है वो भी कितना स्पेसिफाई क्या करेगा जनरली और स्पेशली या फिर किसी पर्टिकुलर केस के ऊपर किसी टाइम के लिए लगाया जाएगा, वो कितने टाइम के लिए लगाया जाएगा एज the case में भी स्टेट गवर्नमेंट may in its direction, उस पूरे की पूरा टोटल डायरेक्शन डिस्क्रिप्शन किसका है फ्रेंड, तो स्टेट गवर्नमेंट का, जितना स्टेट गवर्नमेंट को लगेगा इतने टर्म के लिए इस जगह को एग्जम्पशन में रखना है, उतने टर्म के लिए उतने ड्यूरेशन के लिए उसी जगह को एग्जम्पशन में रखा जाएगा। जब गवर्नमेंट नोटिफिकेशन करेगी ऑफिशियल गैजेट में तो उस एग्जम्पशन को हटाया भी जा सकता है। जेन है हमारा next section, section 5, cessation of exemption. तो एग्जम्पशन कब खत्म होता है या स्टॉप कब होता है, तो वो बताया गया है सेक्शन 5 में।
सेसेशन का अनदर मतलब स्टॉप the exemption भी होता है, नॉर्मल लैंग्वेज समझने के लिए बता रही हूँ friend. Where there is any contravention, contravention यानी ब्रीच को बोला जाता है friend. Where there is any contravention of any condition, जो कंडीशन लगा रखी है, जो टर्म बता रखी है ऊपर, वो टर्म और कंडीशन को जो वायलेट करता है, subject to which any exemption is granted, जहाँ पे एग्जम्पशन ग्रांट रखा रखा था वहाँ पे, बाय और under the provisions of this act, इस एक्ट के अंदर, it shall be competent for the state government to direct that such exemption shall cease to have effect from such date as may be specify in the order. वो ऑर्डर में जो डेट स्पेसिफाई कर रखी है तब से वो एग्जम्पशन जो है सीज हो जाएगा, मतलब ख़त्म हो जाएगा। Provided that no such order shall be made unless local authority और रिलीजियस और चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन और the university referred in subsection two of section three has been. हमने ऊपर देखा था local authority, religious charitable institution, universities जो है उनके <clears throat> ऑर्डर जो है अनलेस कब तक नहीं होगा, ये सब यूनिवर्सिटी जो है रीजनेबल अपॉर्चुनिटी, जब तक उनको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी सुनने की नहीं दी जाएंगी। क्या के लिए? Showing cause as to why such an order should not be issue. ऐसा ऑर्डर जो है एग्जम्पशन ग्रांट करे हुआ सीज करने का क्यों ना दिया जाए, ऐसा उनको पूछा जाएगा और उनको शो कॉज देने के लिए रीजनेबल अपॉर्चुनिटी भी दी जाएगी एंड उसके बाद जो है ऑर्डर पास करेगा कोर्ट। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन सिक्स। सेक्शन सिक्स बताता है provisions with regard to standard rent not to apply to certain premises. Standard rent जो होता है वो क्या करेगा, not apply to certain premises, कुछ प्रीमाइसेस पे एप्लीकेबल नहीं होगा, ये बताता है हमारा सेक्शन सिक्स। और सेक्शन सिक्स क्या बताता है फ्रेंड हमारा, notwithstanding anything contained in this act, from the commencement of this act, the provision relating to standard rent and permitted increase. मतलब स्टैंडर्ड रेंट मीन्स जो मार्केट वैल्यू के हिसाब से स्टैंडर्ड रेंट होना चाहिए, जैसा पहले ज़माने में एक एक रुपये पे रेंट पे चला जाता था, तो स्टैंडर्ड मीन्स सफिशिएंट होना चाहिए रेंट। और परमिटेड इंक्रीजेस मतलब जो भी टैक्सेस बढ़ते हैं या फिर जो इम्प्रूवमेंट होता है उसके वास्ते जो इंक्रीजेस बढ़ाने चाहिए लैंडलॉर्ड को, वो इंटर वो इंक्लूडेड करके भी परमिटेड इंक्रीजेस उसको बोला जाएगा, जो इंक्लूड किया जाएगा टैक्स और रिपेयरिंग वगैरह की जो अमाउंट होगी उसको। तो ये दोनों शैल not apply या अप्लाई नहीं होंगे किस पे, to any premises let or given on licence in building whether newly constructed or otherwise, नहीं हो या पुरानी हो, लाइसेंस पे दी गई बिल्डिंग हो, where such premises were not let or give on licence for continuous period of one year. कब तक के लिए, एक ईयर के लिए। अगर ये दिए भी नहीं होगी तो क्या होगा फ्रेंड, इस पे जो है स्टैंडर्ड रेट और परमिटेड इंक्रीजेस अप्लीकेबल नहीं होगा। ये हमारे लिव एंड लाइसेंस में जिस तरह से हम देखते हैं कि हम हमेशा ग्यारह महीने का ही करार करते हैं। हमने अगर नोटिस किया होगा कि हम कोई भी एग्रीमेंट करते हैं लिव इन लाइसेंस का या कहीं का भी, तो हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, ग्यारह मंथ ही करते हैं। वो क्यों करते हैं हम, उसका जो रीज़न है फ्रेंड्स वो यहाँ पर दे रखा है, अगर आपको समझ में आया होगा तो। It means कि अगर आप बारह महीने का एग्रीमेंट करके देते हो किसी को तो आपका नुकसान क्या होगा, उसमें जो परमिटेड इंक्रीजेस हो गए और स्टैंडर्ड रेट होगा टेनर को, वो क्या कर सकता है, वो कोर्ट से अप्लीकेबल करवा के ले सकता है। लेकिन आपने अगर किया ही नहीं बारह महीने का, आपने 11 महीने का एग्रीमेंट किया तो ये जो सेक्शन है वो एप्लीकेबल नहीं होता है, इसलिए लैंडलॉर्ड क्या करते हैं कि 11 मंथ का ही एग्रीमेंट करते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट है हमारा provided that nothing, nothing in this section shall apply to, इस सेक्शन में जो बता रखा है वो अप्लाई नहीं होगा किस पे, the premises refer to in section 20 and 21, जो हमारे सेक्शन फर्दर हम देखने वाले हैं 20 और 21, उस पर ये अप्लीकेबल नहीं होगा। The premises which are constructed और reconstructed in any housing scheme, कोई हाउसिंग स्कीम होगी वहाँ अंडरटेकन बाय गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट की होगी, और the Maharashtra housing and area development authority और by any of its boards establish under section 18 of Maharashtra housing area development act 1976। तो ये जो महाराष्ट्र हाउसिंग बोर्ड एरिया है उसमें जो स्कीम है गवर्नमेंट जो करेगी कंस्ट्रक्ट और रिकंस्ट्रक्ट, उसको ये एप्लीकेबल नहीं होगा, और सेक्शन 20 और 22 को जो है ये एप्लीकेबल नहीं होगा। ये सेक्शन 6 ये बताता है फ्रेंड। नेक्स्ट है हमारा डेफिनेशन क्लॉज, जो हम हमेशा देखते हैं जनरली हर सेक्शन के थ्रू सेक्शन, हर एक्ट के सेक्शन 2 में जो है डेफिनेशन का क्लॉज आता है फ्रेंड्स, लेकिन Maharashtra Rent Control Act में डेफिनेशन का जो क्लॉज है वो सेक्शन 7 में दे रखा है फ्रेंड, जिसकी पहली डेफिनेशन डील करती है कंपिटेंट अथॉरिटी से। कंपिटेंट अथॉरिटी मीन्स जो अपॉइंटेड अंडर सेक्शन 40, इसी एक्ट का जो सेक्शन 40 है वहाँ पर दे रखा है और कंपिटेंट अथॉरिटी की डेफिनेशन, तो वही डेफिनेशन जो बताए रखी है वो यहाँ पर एप्लीकेबल होगी, ये बताता है। हम अपने सेक्शन 40 में जाके उस टाइम पे वहाँ पर देखेंगे फ्रेंड की क्या डेफिनेशन आती है कंपिटेंट अथॉरिटी की, तो वो टाइम पे मैं आपको रिमाइंड करा दूंगी कि ये फर्स्ट डेफिनेशन थी हमारे सेक्शन 7 की। नेक्स्ट है हमारा सेकंड जो पार्ट है, सेकंड चैप प्रोविजन या सब क्लॉज बोलेंगे हम इसको, second sub clause of section 7, government allottee. तो गवर्नमेंट अलॉटी कौन होगा फ्रेंड, अलॉटेड बाय गवर्नमेंट, इसमें क्या होगा, allotted by state government for any non residential purpose of any department or office of state government, of any department or office of the state government or central government, or any public sector undertaking or corporation owned, control fully or partly by state government, जो स्टेट गवर्नमेंट, अ, कंट्रोल कर रही है, पार्टली करो या फुल्ली करो, या फिर कोई कॉरपोरेशन बॉडी होगी जो स्टेट गवर्नमेंट ने अब, अ, क्या कर रखी है, कंट्रोल कर रखी है वो। एनी कोऑपरेटिव सोसाइटी, इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटी भी आएगी, register under Maharashtra cooperative society act होगी वो भी। तो any foreign consult, consult by whether name call and on the 7 December 1996 been the date of coming into force of Bombay Rent or House and Lodging House Rent Control, Bombay Land Requisition and Bombay Government Premises Eviction Amendment Act 1996, wherein their occupation or possession means the principal officer in charge of such office or department of public sector undertaking or corporation or society or consulted.
ये जो है गवर्नमेंट अलॉटी में मेंशन हो गए फ्रेंड्स। बेसिकली क्या है, अलॉटेड बाय स्टेट गवर्नमेंट होना चाहिए, रजिस्टर्ड यानी नॉन रेजिडेंशियल पर्पस। मेन इसका क्या है, गवर्नमेंट अलॉटी कौन होगी, वो नॉन रेजिडेंशियल पर्पस के लिए देना चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट के अलॉट करा हुआ होना चाहिए। ओके फ्रेंड, अलॉटी इसमें क्या था दूसरा एक, in relation to any premises requisition और contained under requisition which were allotted by state government for residential purpose. पहला क्लॉज क्या बताता था, नॉन रेसिडेंशियल पर्पस, सेकंड वाला क्लॉज बताता है हमारा residential purpose. To any person same आएगा बाकी सब कुछ, occupation person premises his legal heirs को भी इसमें ओन रेसिडेंस में इंक्लूड किया गया है, मीन सच पर्सन और लीगल हेयर। Then है हमारी लैंडलॉर्ड की डेफिनेशन जो आती है सब क्लॉज थ्री में। तो इसमें क्या होगा friend, simply means any person, कौन सा person, who is for the time being receiving और इंटाइटल टू रिसीव रेंट। कौन होगा लैंडलॉर्ड, जो रिसीव करता है या इंटाइटल है रिसीव करने के लिए रेंट, वो person in respect of any premises whether on his own account और एन अकाउंट और on behalf of for the benefit of any other person. वो क्या करता है, उसे खुद के ओन अकाउंट पे या किसी और के बेनिफिट के अकाउंट में वो जो प्रीमाइसेस उसने दे रखा है रेंट पे, उसका रेंट जो वो रिसीव कर रहा है उसको बोलेंगे landlord. Any other person और एज ट्रस्टी, ट्रस्टी जो होता है या गार्डियन होते हैं या receiver for any other person और who would so receive, जो रिसीव कर रहा है उसके बिहाफ में the rent और be entitled to receive the rent in the premises were let to tenant. And also includes, इसमें और क्या इंक्लूड्स होते हैं, any person not being tenant, जो टेनेंट नहीं है वो from time to time derives title under landlord, जो लैंडलॉर्ड के टाइटल चेंज हो गए, मतलब अभी लैंडलॉर्ड ये है, then बेचने के बाद कोई और लैंडलॉर्ड होता है या उसके लीगल हेयर्स को मिलती है, तो लैंडलॉर्ड की जो डिराइव हो जाएगा टाइटल, तो जो बदलेगा उसको मिलेगा। And further includes in respect of his sub tenant, tenant जो सब टेनेंट होगा, अगर टेनेंट ने एग्रीमेंट में बना रखा है कि सब टेनेंसी रखना अलाउड है और सब जो टेनेंट है वो सब टेनेंट रखता है, तो उसके लिए जो है टेनेंट जो होगा वो लैंडलॉर्ड हो जाएगा। Who has sublet any premises and also includes in respect of licensee deemed to be a tenant, जो लाइसेंसी होगा जिसको दिया जाएगा लाइसेंस पे, तो वो भी क्या हो जाएगा, डीम टेनेंट कंसिडर किया जाएगा under the provision of the Bombay Rent Hotel and Lodging House Rent Control Act 1947. The licensor who has given premises on license and in respect of state government or as the case may be the government allottee referred to in subclause B of clause 2 deemed to be a tenant, वो भी क्या कहलाएगा, licensor is a tenant, deemed tenant कहलाएगा। By section 27 the person who was Entitled to receive the rent, जो इंटाइटल है रिसीव करने के लिए rent, if premises were let to a tenant immediately before 7 December 1996, that is before the coming into force of the Bombay Rent Hotel and Lodging Housing Society Control Bombay Land Acquisition and Bombay Government Premises Eviction Amendment Act 1996 के पहले। ओके फ्रेंड, इन शॉर्ट इसमें क्या बता रहा है, लैंडलॉर्ड कौन है जो रिसीव करता है या इंटाइटल है रिसीव करने के लिए रेंट किसी भी प्रीमाइसेस का, उसको बोलेंगे लैंडलॉर्ड। नेक्स्ट है हमारा legal representative. Legal representatives means legal representatives as define in CPC. CPC में जो डिफाइन करके रखा है हमारा legal representative, and include also in the case of joint family property the joint family of which the deceased person was member. Deceased person जो मर चुका है वो मेंबर जॉइंट फैमिली का जो होगा उसका जो सेकंड चाइल्ड होगा वो। एंड लीगल, लीगल रिप्रेजेंटेटिव जो है हमारे फ्रेंड सीपीसी में वो डिफाइन कर रखे हैं सेक्शन 2 में सब क्लॉज 11 में। वहाँ पर क्या बता रखा है, लीगल लीगल रिप्रेजेंटेटिव का मीन्स जो वो represent the estate of deceased person, कौन वो क्या करता है जो पहले रिप्रेजेंट करता है किसका, डिसीज का estate, represent estate of deceased, deceased person. Okay, उसमें सेकंड बता रखा है intermeddle with the estate of the deceased, वो इंटरमिडल जो होता है ना डील करने के लिए स्टेट और डिसीज के बीच में, उसको भी बताया गया है लीगल रिप्रेजेंटेटिव। जो प्रेजेंट करता है मरे वाले जो भी डेथ पर्सन है उसकी बाजू जो प्रेजेंट करता है कोर्ट में उसको इन शॉर्ट रिप्रेजेंटेटिव बोला जाएगा। On whom the estate devolve on the death of the party who sues और इशू इन कैरेक्टर, मतलब मरने के बाद उसका जो लीगल हेयर होगा उसको लीगल हेयर अलग, लीगल रिप्रेजेंटेटिव अलग। फ्रेंड, लीगल रिप्रेजेंटेटिव यानी जो रिप्रेजेंट कर रहा है जो डेथ हो गई उस पर्सन को कोर्ट के सामने, और लीगल हेयर्स मीन्स उसके जो हेरिडेटरी फॉर्म होता है उसका चाइल्ड जो होगा उसके बाद वो लीगल हेयर्स में जाएगा फ्रेंड, इतना याद रखिएगा इसका डिफरेंस बस। ओके, लीगल रिप्रेजेंटेटिव में कौन कौन आ सकता है फ्रेंड्स, एडमिनिस्ट्रेटिव आ सकता है, रिविजनर आ सकता है, हिंदू कोपार्सनर आ सकता है, रेसिडरी लिगेटरी जो रहता है वो आ सकता है, या एग्जीक्यूटर भी आ सकता है। और इसमें trespasser is not a legal representative, इसमें याद जो लीगल ट्रेसपासर होता है वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है, ये क्या याद रखिए फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट हमारी डेफिनेशन है सब क्लॉज 5 लाइसेंस, लाइसेंसी। तो लाइसेंसी की डेफिनेशन क्या बताती है friend, licensee means the person who is in occupation of the premises of such part, उस एरिया पे ऑक्यूपेट किया है, उस जगह पे रह रहा है, अंडर कह के एग्रीमेंट के, एक एग्रीमेंट कर रखा है लाइसेंस का, और उसके ऊपर वो कुछ चार्ज पे कर रहा है, मतलब किसी को आपने लाइसेंस पे कुछ दे रखा है एग्रीमेंट करके और उसकी जगह पे आप कुछ फ़ी और चार्ज ले रहे हो, वो जो ऑक्यूपाई कर रहा है वो एरिया, उसको लाइसेंस ही कहा जाएगा फ्रेंड्स। बट इसमें इंक्लूड नहीं होता, इतना पूरा पढ़ने की नीड नहीं है फ्रेंड, इतना ही होता है इसका मीनिंग। और इसमें इंक्लूड कौन नहीं होता है फ्रेंड, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता है। Paying guest, a member of family residing together, a person in the service और एम्प्लॉयमेंट ऑफ द लाइसेंसर। इसमें कौन नहीं आता है फ्रेंड, रनिंग बिजनेस लाइसेंस का जो होल्ड कर रहा होगा वो, any accommodation rendering carrying medical जो यूज़ कर रहा है वो, एक्टिविटी और near area, nursing home, hospital, send person having accommodation hotel, ये सब जो पर्सन है फ्रेंड्स दे रखे, ये क्या होते हैं, लाइसेंस की डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं होते। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा लेक्चर हो चुका है थर्टी मिनट्स का। आगे की जो डेफिनेशन है हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। Thank you so much for watching.